प्रधानमंट्री नारेंद्र मोदी आज नोतुन दिलीर जशोभूमिते नबोम जी टोएंटी संग्षोदी उद्धक्षोदेर सिखर सम्मेलान पी टोएंटीर उद्भधन करें। एई सम्मेलानेर मुल भाबना एक प्रिथिवी एक पोरिबार एक भविशत। दुई दिनेर एई आंतुर जातिक सम्मेलानेर पुँचीस जन अध्धक्षो दर्ष जन उपाध्धक्षो ओ पंचास जन संग्षोदे उप्रतिनिधी जोग देछेन। शम्मेलानेर उद्भधने प्रधानमुत्रे स्पोष्ट भाशाय बलेन भारत दशकेर पर दशक्धोरे शिमान्तो पार शंत्राशेर शिकार। शिमान्तो पार थेके आशा जोंगीराई भारतियों संग्षदे हामला चालिये छेलो। एधरुनेर चालेंजेर मोकाबिला कोरेई शामनेर दिके गिये जोले छे भारत। शंत्राश प्रशूंगे एकोनों समुग्रु विश्षो एकको मते पूँछोते ना पाराई हताशा बैक्तो करें प्रधानमुत्रे यह बहुत दूखद है आज भी युनाइटेड नेशन्स में इंटरनेशनल कन्वेंशन अन कॉंबेंटिंग टर्रिजम कॉंसेंसस का इंतजार कर रहा है दुनिया के इसी रवेये का फाइदा मानवता के दुश्मन उठा रहे हैं दुनिया भर की पार्लामेंट्स को रिप्रेजेंटेटिव्स को यह सोचना होगा कि टर्रिजम के भिरूत इस लड़ाई में हम कैसे मिलकर काम कर सके श्रीमोधी वोलेन भारतेर गनोतांत्रिक प्रक्रिया एतोटाई मोजबूत जे जेकोनो मुश्किलेर मोकाबिला कोरे जोई है भारत शंती शंप्रिती ओशोवभात रित्तो बोध बाड़ानूर जोन्नो विशेर प्रुति आहुबान जानान प्रधान मुंत्रे 21 सदी की इस दुनिया में भारत की ये वाइबरनसी विभीतता में एकता हमारी बहुत बड़ी शक्ती है ये वाइबरनसी हमें हर चुनोती से लगने की हर मुश्किल काम मिलकर समाधान करने की प्रेणा देती है दुनिया के अलग कौनों में जो कुछ भी गट रहा है उससे आज कोई भी अचुता नहीं है conflicts और confrontation से आज दुनिया संक्रतों से जूज रही है साथ मिलकर चलने का समय है साथ आगे बढ़ने का समय है ये सबके विकास और कल्यान का समय है हमें वैश्विक विश्वास के संकट को दूर करना होगा और मानव केंदरीत सोच पर आगे बढ़ना होगा भारतियों संक्षोदियों ओइतिज्चो निये बेशकी चुदाहरुन तूले धरें श्री मोदी प्राचिन काल थेके चोले आशा संक्षोदियों बैवस्था पना विश्वेश्यामने तूले धरें तिनी इन में एक साथ आकर समाज के हित में सामुहित निर्णे लिये जाते थे पांच हजार साल पुराने वेदों से लेकर आज तक की ये यात्रा सौंसदिय प्रम्पराओं का ये विकास सिरब हमारी ही नहीं बलकी पूरे विश्व की धरोहर है प्रधर्मुंत्री बालेन पी टोएंटीर एशिकर सम्मिलन जनु उंग्षी दारित्तों के ओगनुत अंत्रों के मोजबूत कोरते शहाया खबे मेरा हमेशा से ही मानना रहा है कि सरकारे बहुमत से बनती है पर देश सहमती से चलता है हमारी पार्लामेंट्स और ये पी ट्वेंटी फोरम भी इस भावना को ससक्त कर सकती है डिबेट और डेलिबरेशन से इस दुनिया को बहतर बनाने के हमारे प्रयास जरूर सफल होंगी